लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, मैं बता रही हूँ अभी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio guruji आपका अपना चैनल और audio guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज का जो ये वीडियो है ये है एक हमारे ही इसी चैनल के एक सदस्य के प्रश्न पर, जिनका नाम है आशु और वो इंग्लैंड से हैं। एक्चुअली में उन्होंने अभी थोड़ा टाइम पहले ही एक सेटअप लिया जिसमें कि उन्होंने यामाहा का एवीआर है उनका और फ्लोर स्टैंडिंग स्पीकर्स लिए हैं उनका, वो क्लिप्स का उन्होंने सेंटर लिया है और साथ में वो एस वी एस का subwoofer यूज़ कर रहे हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देखेंगे ये फ़ोटो भी उन्होंने मुझे भेजी है अपने सेटअप की। तो बट इन्हें अभी यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है दोस्तों कि इनका कहना है कि मैं अभी तक इस पर दस हज़ार पाउंड लगा चुका हूँ, मगर मुझे वो परफॉर्मेंस नहीं मिल रही, मुझे वो पंच नहीं मिल रहा, मेरा जो subwoofer है वो प्रॉपरली मुझे वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा जो कि मैंने सोचा था। इसलिए जो आज का वीडियो है दोस्तों ये है हमारे subwoofer की प्लेसमेंट को लेकर कि हम subwoofer को कैसे एडजस्ट करें। अगर आप सेटअप आपने भी लगाया हो तो आपको खुद को पता होगा कि बाकी का जो स्पीकर्स हमारे होते हैं वो सारे तो ईजिली बहुत आराम से हम उसे सेट कर लेते हैं, मगर जो subwoofer है दोस्तों उसे एक जब तक एक अच्छी लोकेशन नहीं मिलेगी, प्लेसमेंट नहीं मिलेगी, वो प्रॉपरली काम नहीं करेगा, चाहे वो एक लाख का है चाहे वो दस लाख का हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और एक चीज़ मैं आपको और बोलना चाहूँगा यहाँ पे, हो सकता है कि कुछ मेरे भाइयों को वो बुरा भी लग जाए कि मैं पहले भी एक वीडियो, एक क्या मैं दो तीन वीडियो में ये चीज़ बोल चुका हूँ पहले भी कि आप सिर्फ पैसा मत देखें। ये नहीं है कि आपने एक महंगा सेट ले लिया, ठीक है, तो वो आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा। दोस्तों सबसे पहले हमने क्या देखना होता है, हमने अपने कमरे के रूम के हिसाब से सेट लेना है कि आपके पास जो सी जगह है वो जगह कैसी है, कितनी जगह है आपके पास, हम उस हिसाब से सेट लेते हैं। पैसे का जो मैटर है वो बाद का होता है दोस्तों, पहले हमें ये डिसाइड करना है कि हाँ हमारी इस जगह के हिसाब से क्या सही रहेगा। तो इन्हें जो सी अभी प्रॉब्लम आ रही है, देखिए मैं आपको फ़ोटो फिर से दिखाऊंगा। अब इस फोटो के हिसाब से मैं आपको इनकी गलतियां पहले तो बताता हूँ। इनका जो सा वाइड एरिया है, यानी कि जो स्क्रीन एरिया जिसको हम बोलते हैं कि जो फ्रंट का हमारा दीवार है जहाँ पर हमारा टीवी और स्पीकर्स लगते हैं, तो उसे स्क्रीन, स्क्रीन एरिया बोला जाता है उसे। तो वहाँ अगर आप देखेंगे तो इनका जो सेंटर है और जो इनके साइडों पे इन्होंने फ्लोर स्टैंडिंग लिया, उनके बीच में डिस्टेंस जो है वो ना के बराबर आ रहा है, क्योंकि ये सेंटर भी जो है वो काफ़ी बड़ा सेंटर है दोस्तों। पहली गलती तो इन्होंने यहाँ करी हुई है कि जो हमारे फ्रंट के लेफ्ट और राइट के स्पीकर्स हैं उसमें और सेंटर स्पीकर के अंदर कम से कम भी हमें चार फुट या पाँच फुट के आसपास का गैप अगर मिलता है तो वो एक परफेक्टली परफॉर्मेंस हमें देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर पहली गलती तो देखो इन्होंने ये करी हुई है। दोस्तों अगर आप फोटो में देखेंगे तो इनका जो सा subwoofer है और जो इनके फ्रंट के टावर स्पीकर्स हैं वो subwoofer और टावर जो है बिल्कुल साथ साथ में लगा हुआ है। अब ये पॉइंट जो मैं आपको बता रहा हूँ इसे समझने के लिए थोड़ा सा हमें साउंड का जो व्यवहार है, जो हमारी आवाज़ होती है, जो उसका जो व्यवहार है वो समझना पड़ेगा दोस्तों। तो छोटे से एग्जाम्पल के साथ मैं आपको पहले तो वो बताता हूँ दोस्तों। देखिए जब भी साउंड चलता है, देखिए एक वेव्स होती हैं, वो तरंगे जिसको कि हिंदी में बोला जाता है, तरंगों में चलता है। तो दोस्तों इसे समझने के लिए हम एक बॉल का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ खड़ा हूँ, वहाँ से मुझे किसी ने वो बॉल फेंका, तो वो बॉल जो सा है डायरेक्टली मेरे पास आया। तो इस टाइम को नोट करते हैं हम कि मान लेते हैं कि वो एक सेकंड लगा उसको मेरे पास बॉल को पहुंचने में। उसके बाद में फिर से उन्होंने बॉल फेंका कि जो कि पहले दीवार पे उन्होंने जो उनके साइड की दीवार थी वहाँ पर टच करा बॉल ने और फिर वो मेरे पास में आया। तो यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों कि डिस्टेंस जो सा है वो ज़्यादा हो गया और जो बॉल मेरे पास सीधे में एक सेकंड में आई थी वो मुझे मिली कितने में, लगभग लगा लो थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, मतलब कि वो डिस्टेंस जो है वो बढ़ गया। अभी सामने से फिर से किसी ने बॉल फेंकी, दोनों ने, दो बंदों ने मान लेते हैं, एक ने तो मेरे पास डायरेक्टली दी है, एक ने मुझे दी दीवार पे पहले मारकर फिर उसने मेरे पास भेजी है। तो अभी क्या हुआ मेरे साथ, एक तो मेरे पास सीधी आ गई और एक जो सी फ्रिक्वेंसी है वो सॉरी बॉल जो है वो वहाँ से टकराने के बाद मेरे पास आई। तो इसमें अब आप इसे आप एक वेव्स के रूप में समझ लीजिएगा कि जो हमारी आवाज़ की तरंगें हैं उनके साथ भी दोस्तों ऐसा होता है। अब जब वो एक फ्रिक्वेंसी जो सी आई वो तो मुझे सीधी मिल गई मेरे कानों पर, एक जो सी फ्रिक्वेंसी आई वो दीवार से टकराते हुए मेरे पास आई, तो उनके बीच में जो टाइम का गैप आ गया, तो उसकी वजह से या तो देखिए एको क्रिएट हो सकता है या फिर आपकी जो सी फ्रिक्वेंसी है वो कट ऑफ हो सकती है, यानी कि वो उसको ख़त्म कर देता है। तो एज it is इनके जो से subwoofer है, subwoofer के साथ में ही इनके टावर्स लगे हुए हैं। तो टावर्स जो से हैं वो भी देखिए बेस निकालते हैं, जो हमारा subwoofer है वो तो है ही बेस के लिए ही निकालता है। तो जब ये दोनों चीज़ें इतना पास रख के आप चलाते हैं दोस्तों, तो इसमें क्या होता है कि जो फ्रिक्वेंसी निकलती है वो आपस में क्रैश होती है और उसको ख़त्म कर देती है, मतलब कि वो कैंसिल हो जाता है। तो वो बेस जो है वो आपको मिलता ही नहीं है दोस्तों। एक तो इनके सेटअप में सबसे बड़ी जो सी गलती इन्होंने ये करी हुई है, इन्हें ये चाहिए था कि ये अपने रूम के हिसाब से सेटअप लेते हैं। पैसा इन्होंने बहुत ज़्यादा लगा दिए हैं, दस हज़ार पाउंड बहुत होते हैं दोस्तों, कन्वर्ट करके देखोगे तो आपको खुद पता लग जाएगा। मगर इतना पैसा लगाने के बाद भी परफॉर्मेंस जो सी है वो नहीं मिल रही है इनको। दुख की बात जो है वो ये है। तो चलिए दोस्तों, ये तो देखिए होगी उनकी बात। अब इसका सोल्यूशन के बारे में हम बात कर लेते हैं कि ऐसा जो होता है इससे आ, कैसे हम अच्छे से अच्छे तरीके से अपने subwoofer को प्लेसमेंट दें। तो देखिए, अगर आपका subwoofer ढंग से काम नहीं कर रहा है, कि सबसे पहला काम जो सा है वो आपने ये देखना है दोस्तों कि आपके एवीआर और आपके subwoofer में जो कनेक्शन केबल लगा है वो प्रॉपरली ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसके बाद में हमारा जो सा एवीआर है इसमें हमें कुछ सेटिंग्स दी गई होती हैं, तो इस सेटिंग को दोस्तों हमने बहुत ही ध्यान से लगाना होता है, तब हमें एक अच्छी ऑडियो मिलती है दोस्तों। जैसा कि वो सेटिंग जो सी हैं वो मैं आपको अभी पहले वो दिखा देता हूँ, उसके बाद में मैं दोबारा आपसे बात करता हूँ।
तो दोस्तों सबसे पहले देखिए हम जाएंगे इसके सेटअप में। सेटअप में जाने के बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन आप देख रहे हैं, ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है, वीडियो है, इनपुट है एंड स्पीकर्स है। तो स्पीकर्स में जाना है हमने दोस्तों। स्पीकर्स में जाने के बाद देखिए हमें दो ऑप्शन मिल रहे हैं यहाँ पे, ऑटो सेटअप का और मैनुअल सेटअप। अब हम इसे मैनुअल पर सेट करेंगे। देखिए तो सबसे पहले हमने क्या देखना है दोस्तों, देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि स्पीकर कॉन्फ़िगरेशन दी गई है। तो इसे एंटर करने के बाद में देखेंगे आप कि यहाँ पर जो फ्रंट स्पीकर हैं वो लार्ज हैं हमारे। तो सबसे पहला काम हमें यही करना है दोस्तों कि इसको हमने स्मॉल कर देना है, क्योंकि ये हमें स्मॉल चाहिए। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी होता है कि ताकि जो हमारा एवीआर का प्रोसेसर है, जब हम फ्रंट उसे शो करते हैं कि हमारे जो उनसे फ्रंट चैनल है वो छोटे स्पीकर हैं, तो वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो लो फ्रिक्वेंसी है वो हमारे subwoofer की तरफ भेजता है। तो हमारा जो subwoofer है वो ज़्यादा बढ़िया अच्छे से काम करना शुरू कर देता है दोस्तों। तो यहाँ पर अभी एक सेटिंग में और नज़र मारते हैं। देखिए स्मॉल है, ये आपसे subwoofer का पूछेगा कि आपने लगाना है या नहीं लगाना है इसे, तो इसको येस ऑफ कोर्स येस ही करेंगे हम इसे। तो ये हमारा सराउंड भी आ गया है, स्मॉल है। आप ये मत सोचिए कि आपने अगर बड़े स्पीकर लगाए हुए हैं, सामने टावर लगाए हैं और आप इसे लार्ज पे कर देंगे, तो कर सकते हैं लार्ज पर भी, बट आप इसे लार्ज पर करेंगे अगर तो जो हमारा subwoofer है उसकी परफॉर्मेंस हमें थोड़ी डाउन मिलेगी दोस्तों। तो इसके बाद में देखिए लेवल पे चले जाएंगे हम, तो इसको हम टेस्ट ऑन पे ओके करते हैं अब। तो यहाँ देखिए हर एक चैनल के लिए अलग से एक हमें सारा ऑप्शन दिया गया। लेफ्ट के लिए है, लेफ्ट सॉरी फ्रंट लेफ्ट है, सेंटर, फ्रंट राइट, इस तरीके से हमें सबका दिया गया। तो ये जो सेटिंग है ना दोस्तों, ये भी परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा साथ डालती है। तो अगर आपको बेस थोड़ा ज़्यादा चाहिए है तो आप एक काम कर सकते हैं कि मान लेते हैं हमने सारे स्पीकर जो से हमारे यहाँ इसे ज़ीरो पे सेट किया है, तो जो subwoofer है इसको हम यहाँ से थोड़ा सा दोस्तों बढ़ाकर देखेंगे, जितना कि आपके टेस्ट के हिसाब से, आपके स्वाद अनुसार जितना आपको अच्छा लगे आप उसके हिसाब से यहाँ कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ से भी हम भी बैक कर लेते हैं। तो अब आ जाता है देखिए क्रॉसओवर। तो क्रॉसओवर में आप देख रहे हैं यहाँ पे सारे जो उनसे हैं ये 80 हर्ट्ज पर मेरे सेट हो रखे हैं। तो 80 हर्ट्ज जो उनसे है वो फ्रीक्वेंसी ठीक है, बिल्कुल सही होती है। ये 80 से लेके 120 तक आप कर सकते हैं। अगर आपको वोकल ज़्यादा चाहिए तो 120 तक चले जा सकते हैं। अगर आपको एक बैलेंस साउंड चाहिए तो 80 या 100 कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसे चेंज कर करके फील कर सकते हैं, जहाँ पर आपके कमरे के हिसाब से, एकूस्टिक के हिसाब से अगेन अगर जो भी फ्रीक्वेंसी आपको ठीक लगेगी वो आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं। बहुत से बंदे पूछते हैं कि सर इसे मैं कितने पे रखूँ, तो यार इसका जो आपको मैं बताता हूँ कि ये जो है ना, इसकी कोई फिक्स सेटिंग नहीं होती। ये हमारे हर एक जगह के हिसाब से हमें अलग से सेटिंग करनी पड़ती है। हर कमरे के अंदर एक सेम यूनिट का परफॉर्मेंस लेवल जो है वो सबका अलग अलग आता है दोस्तों। कहीं पर वो कैसा चल रहा है तो वही चीज़ हम दूसरे कमरे में लगाते हैं तो वो आवाज़ जो सी है उसमें बदल कर ही आएगी। ऐसा हमारे रूम अकूस्टिक के कारण होता है दोस्तों। तो इसे हम 80 पर ही कर लेंगे। बाकी आप यहाँ पर सेटिंग जब आप करें तो आप अपना देख देख के कर सकते हैं कि जहाँ पर ठीक लगे। तो यहाँ पर देखिए आ जाता है हमारा सब वूफर का मोड। तो इसे हमने एल एफ ई पे रखना है या मेन पे रखना है, इसके लिए आपको अलग अलग ऑप्शन और भी मिलते हैं। देखिए यहाँ पर अब ये एल एफ ई का ऑप्शन दे दिया है खाली उसने कि एल एफ ई पे रखना है आपने। यहाँ पर हमारा मेन आता है, तो आप इसको दोनों पे ही रख सकते हैं। वैसे भी अगर एल एफ, एल एफ ई पे भी रखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ देखिए यहाँ आ जाता है हमारा इसका, सब वूफर का जो सा हर्ट्स, कितने हर्ट्स पे हमने रखना है, इसको लो कितना रखना है मतलब कि। तो ये तकरीबन दोस्तों 100 के आसपास आप रख सकते हैं, 100 या 120 के आसपास। 100 रख लें तो ज़्यादा बढ़िया रहता है वैसे। तो ये तो देखिए सेटिंग जो सी थी ये थी हमारे एवीआर के बारे में कि एक बार आप एवीआर की जो सेटिंग है उसे भी ज़रूर अच्छे से पहले चेक करें अगर आपका subwoofer परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है सही से।
तो दोस्तों जैसा कि आपने अभी देखा कि इन सेटिंग्स को मैंने जो बताया आपको, तो सबसे पहले तो आप ये सेटिंग्स जो सी हैं दोस्तों, ये अपना अगर आपने गलत करी हुई है तो उसको पहले सबसे ये वाली जो सी फ्रिक्वेंसी मतलब ये स्टेप्स जो से मैंने आपको बताए हैं, पहले इन्हें आप ठीक कर लीजिए अगर आपसे गलत हुआ हुआ है तो। और सेकेंडली मैं आपको एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि जब भी आप अपने subwoofer की प्लेसमेंट चेंज करते हैं, यानी कि एक जगह पे वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहा तो उठा के आपने दूसरी जगह रख दिया, ऐसे में अगर आपने जो एवीआर की सेटिंग है, हमारे जो स्पीकर कैलिब्रेशन करा हुआ है आपने, वो अगर आपने ओडीसी माइक के थ्रू करा है, तो जब भी आप अपने subwoofer को उठाकर कहीं और रखेंगे तो वो आप दोबारा कर लें उसे, क्योंकि वो पिछली बार जो आपने करा है वो उसकी फ्रिक्वेंसी जो जहाँ पर उसकी जो वेव्स हैं वो टकरा रही हैं या कुछ भी हो रहा होगा, डिस्टेंस का फ़र्क आ जाएगा, तो उस वजह से भी ये आपको परफॉर्मेंस नहीं देगा। इसलिए अगर आपने पहले ओडीसी यूज़ किया है तो आप जब इसे प्लेस करें दूसरी जगह तो दोबारा से ओडीसी का प्रयोग पहले कर लें दोस्तों। तो दोस्तों एक चीज़ का और आप ध्यान दें पहले कि जब आपने कोई भी ट्रैक या गाना या मूवी कुछ भी आपने प्ले करा हुआ है तो आप एक बार सबसे पहले ना अपने subwoofer की ग्रिल को निकाल कर उसके जो ड्राइवर लगा है, जो हमारा वूफर लगा हुआ है उसके अंदर, उसकी मूवमेंट ज़रूर देखें कि वो मूवमेंट कर रहा है प्रॉपरली, बहुत अच्छे से, मतलब कि इम्पैक्ट दे रहा है या नहीं दे रहा। बेस आपको नहीं आ रही कोई बात नहीं, मगर ये चेक करना है आपने कि वो हिल रहा है प्रॉपरली या नहीं हिलता है। ऐसा किस लिए करना है दोस्तों, इससे हमें ये पता लग जाएगा कि हमारे पीछे से तो हमें जो सिग्नल मिल रहा है वो प्रॉपरली सही मिल रहा है बिल्कुल, बट स्पीक जो हमारा subwoofer है वो भी काम कर रहा है, वो भी अपने हिसाब से पूरा पावर निकाल रहा है, मगर हमें बेस नहीं मिल रहा। तो ऐसे में प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, हमारी प्लेसमेंट में आ रही है दोस्तों। तो सबसे पहले क्या करें आप, प्लेसमेंट को चेंज करने से पहले दोस्तों एक बार अगर आपने subwoofer मान लेते हैं कि आपका फ्रंट फायरिंग subwoofer है, उसको आपने फ्रंट वाली साइड पे रखा हुआ है, तो उसे थोड़ा सा टेढ़ा कर लें, मतलब इस तरीके से थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके आप एक बार सिटिंग पर जाकर अपना देखते रहें, या फिर एक किसी भी पर्सन को आप सिटिंग पर बिठा दें पहले, और आप उसे subwoofer को प्लेसमेंट करके देखें तो वो जहाँ पर जाके सेट बैठता है, वो बंदा जो उनसा आपने सेटिंग में बिठाया है वो आपको क्लियर कर देगा दोस्तों ये चीज़। तो एक तो ये हो गया तरीका। और सबसे पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका जो आ, हमें ध्यान रखने वाली बात है, जब भी आप subwoofer लगाते हैं दोस्तों, कहीं भी रखते हैं, तो वो पीछे की दीवार और साइड की दीवार जो सी होगी उससे तकरीबन कोई आ, सात या आठ इंच के आसपास का कम से कम गैप दें। अगर एक फीट तक आपके पास जगह है कि दोनों तरफ से एक फीट का आगे आ सकता है वो, तो आप एक एक फीट दोनों साइड से उसको आगे रखें, परफॉर्मेंस जो सी है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी दोस्तों आपकी। लो फ्रिक्वेंसी को सेट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो इसी वजह से उनके इतने पैसे लगे हैं, तो मगर कुछ हो नहीं रहा उनका। तो सेटिंग ये आपने अगर इसको हिला विला के देखा तब भी आपकी बात नहीं बनी। तो दोस्तों अगर ऐसा करने से भी आपकी जो सी सेटिंग है वो प्रॉपरली नहीं बनती है, तो अब हम बात कर लेते हैं एक रामबाण तरीके की, कि इससे आपको हंड्रेड परसेंट की श्योरिटी मैं देता हूँ, आपको उच्च लेवल की परफॉर्मेंस जो सी है वो मिलेगी ही मिलेगी। क्योंकि ये जो तरीका है दोस्तों ये बहुत ही कारगर है। इसे हम कहते हैं दोस्तों सब क्रॉलिंग। क्रॉलिंग का मतलब जैसा कि बच्चे जो होते हैं वो रेंग रेंग कर चलते हैं वो वाला, और सब का मतलब तो पता ही है सबको कि subwoofer. तो इसमें हमने क्या करना है दोस्तों, आप अपने subwoofer को उठाकर आपकी जो सिटिंग है आप उसे वहाँ पर रख दीजिए। एक इंटरकनेक्ट केबल लीजिए लंबा और अपने एवीआर के साथ उसको अटैच कर लीजिए। फिर आप एक कोई भी ट्रैक, ऐसा ट्रैक लगाइए जिसमें कॉन्टीन्यूसली बेस जो है वो आता रहे दोस्तों। तो उसे लगाने के बाद में आप क्या करें, अपना जो सा आपका रूम है एक छोटे बच्चे की तरह नीचे ज़मीन पर बैठ जाइए और ऐसे नीचे की तरफ से कान सा लगाते लगाते धीरे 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 आप आगे बढ़ते जाइए। जहाँ पर आपको फ्रिक्वेंसी जो बेस हमारा आ रहा है वो बेस जो है वो अच्छे से काफ़ी ज़्यादा सुनना शुरू होगा। कि जैसे मान लेते हैं हम अभी पीछे हैं तो हमें बेस जो है वो प्रॉपरली नहीं मिल रहा, थोड़ा और आगे जाएंगे तो वहाँ पर बेस थोड़ा और बढ़ जाएगा। तो ऐसे हमने स्टेप वाइज चलना है। तो आप कोई भी एक दो तीन कुछ कुछ भी ले लीजिए, तो एक जगह आपने जो सी आपको लगा कि हाँ यहाँ बेस आ रहा है उसे वहाँ पर रख दीजिए निशानी के तौर पे। उसके बाद में दोबारा करिए। इसी तरीके से आपको जहाँ जहाँ पर subwoofer के पॉइंट मिलते रहेंगे वहाँ वहाँ आप कोई भी निशानी रखते रहिए। उसके बाद में आप ये देख लीजिए कि सबसे ज़्यादा जो सी उच्च बास थी, जो सी बेस आपको सुनाई दे रही थी अच्छे से, वो कहाँ आई है। ये निकालने के बाद आप अपना subwoofer उठाइए और वहाँ पर रख दीजिए। उसके बाद में दोबारा आप अपनी सीटिंग पर बैठ जाइए। सीटिंग पर बैठने के बाद वही ट्रैक दोबारा से लगाइए। हंड्रेड परसेंट की श्योरिटी है दोस्तों कि अगर आपका subwoofer परफॉर्मेंस नहीं दे रहा था, ऐसा करने से वो आपको परफॉर्मेंस देगा ही देगा। तो दोस्तों एक आपको पता है कि हमारे जो से subwoofer होते हैं उसके पीछे एक फेस का भी हमें ऑप्शन दिया गया होता है जो कि ज़ीरो डिग्री से वन एटी तक होता है। आप इसे भी एक बार चेक कर लें कि जब आपको परफॉर्मेंस नहीं मिल रही है, मान लेते हैं कि वो जो subwoofer है वो ज़ीरो पर सेट था, अगर आपको नहीं मिलता वो परफॉर्मेंस तो आप एक बार उसको 180 पे करके देखें, हो सकता है कि उससे भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको मिल जाए। और एक जो काफ़ी कॉमन क्वेश्चन जो सा कई बार पूछा जा चुका है वो ये है दोस्तों कि हमारा जो subwoofer है उसके क्रॉसओवर को हम कितने पे रखें। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये भी। तो इसमें दोस्तों हमने क्या करना होता है, देखिए कि जो आपके फ्रंट के स्पीकर हैं वो कितना लो जाता है, मतलब कि आप अगर उसकी देखेंगे स्पेसिफिकेशन वगैरह देखेंगे तो उसमें बताया गया होता है कि ये जो उनसे स्पीकर्स हैं ये मान लेते हैं हम एग्जांपल के तौर पे कि 40 हर्ट्ज़ तक डाउन है और 32 हर्ट्ज़ किलो तक या जितने भी हाई तक जाता है। तो हाई से हमें कोई मतलब नहीं, हमने subwoofer को सेट करना है तो हम लो देखेंगे। तो लो जो सा है दोस्तों वो जा रहा है हमारा 40 तक। तो अभी हम क्या करेंगे, हम अपने subwoofer से जो सा हमारा क्रॉसओवर का जो ऑप्शन दिया गया होगा उसे हम 40 पर कर देंगे दोस्तों। उससे क्या होगा कि 40 के ऊपर का जो साउंड है, जो फ्रिक्वेंसी 40 हर्ट्ज से ऊपर आ रही है, वो तो हमारे स्पीकर्स देंगे, और जो ये स्पीकर कैच नहीं कर सकते यानी कि 40 से डाउन की जो सी फ्रिक्वेंसी है वो ये स्पीकर जो उनसे होंगे आपके वो नहीं उसको अच्छे से प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो वो आपका subwoofer करेगा। 40 हर्ट्ज से नीचे की जो फ्रिक्वेंसी आएगी सारी वो उसे पूरी फ्रिक्वेंसी को जहाँ तक भी उसका ऑप्शन दिया गया होगा उसमें कि कितना डाउन जाता है वो, तो उतने उसी हिसाब से वो आपको काम करेगा और परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा सुधर जाती है दोस्तों इससे। तो उम्मीद करता हूँ कि आशू जी को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। और आशू जी आपसे भी निवेदन है मेरा, अगर आप जब भी इस मेरे बताए गए तरीक़ों से अगर आप अपने सेटिंग करते हैं इसकी, तो अगर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है मेरे द्वारा बताए गए तरीक़ों से, तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हाँ आपको कुछ फ़ायदा हुआ इस वीडियो का या नहीं हुआ है दोस्तों। इन ज़रूरी नहीं कि वो आशू जी बताएं, कोई भी बता सकता है, ऐसा कुछ वो नहीं है कि उन्होंने ही बताना है। तो आप कमेंट बॉक्स में दोस्तों कुछ भी जैसा अगर आपने ये ऐसा करके देखा है तो आप मुझे बताएं ज़रूर कि कोई फ़र्क आता है या नहीं आता है। अगर नहीं आता है फ़र्क तो आप मेरे से एक बारी कांटेक्ट भी कर लें, तो क्यों नहीं आ रहा है उसका रीज़न भी हम वहाँ ढूंढ लेंगे दोस्तों कि आपको आपका subwoofer ये सब करने के बाद भी परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है अगर, तो हम उसे भी एक बार देख लेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको वीडियो सही लगा होगा, कुछ हेल्पफुल लगा होगा ये। तो अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, और शेयर भी कर दीजिएगा अगर कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग गया हो तो। और बाकी अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो नीचे दिए गए लाल वाले सब्सक्राइब आइकन को दबाइए और सफ़ेद कर दीजिए और इस चैनल को अपना बना लीजिए दोस्तों। तो मैं फिर मिलूँगा आपसे दोस्तों किसी नई चीज़ के साथ या किसी नई नॉलेज के साथ। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए मैं अलविदा चाहूँगा आपसे। मेरा नाम है अमित और आप देख रहे थे audio guruji. तो चलिए जय हिंद दोस्तों।
लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, मैं बता रही हूँ अभी से।